हेलो फ्रेंड्स, आज हम Mutual Fund के बारे में बात करेंगे कि Mutual Fund होता क्या है। बेसिकली बहुत सारे लोग ये जानना चाहते हैं कि Mutual Fund में जब उन्हें investment करनी होती है तो वो investment कैसे करें, क्योंकि बार-बार टीवी के ऊपर एडवर्टीजमेंट के ऊपर एक डिस्क्लेमर आता है कि ये under the market of risk है। तो यहाँ आके थोड़ा सा एक डर भी बनता है कि Mutual Fund में investment करना चाहिए या Mutual Fund में नहीं करना चाहिए, क्या ये इतना रिस्की असेट है या फिर आपके लिए ये एक सेफ असेट की तरह काम करता है। तो फ्रेंड्स, मैं Ishwar Singh, technical analyst, mentor एवं SEBI रजिस्टर्ड Investment advisor, आज आपको बताऊंगा कि Mutual Fund के बेनिफिट्स और Mutual Fund में आप कैसे investment करें और किस तरीके से ये इंस्ट्रूमेंट आपके लिए वर्क करता है। तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ताकि मैं इसी तरीके के अच्छे अच्छे टॉपिक्स आपके लिए शेयर मार्केट से रिलेटेड आपके लिए लाता रहूं। और investment टूल जहां पर आपको investment करना चाहिए, ऐसे ऐसे investment इंस्ट्रूमेंट मैं आप तक पहुंचाता रहूं, उनके बारे में इन डेप्थ आपको स्टडी उसका कराता रहूं, उसके बारे में आपको मैं बताता रहूं। तो आज Mutual Fund के बारे में समझेंगे, Mutual Fund होता क्या है। बेसिकली Mutual Fund को आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि Mutual Fund एक बहुत सारे इन्वेस्टर्स का एक पूलिंग अमाउंट होता है, यानी कि जो एन नंबर ऑफ इन्वेस्टर्स होते हैं और जिनका सेम ऑब्जेक्टिव रहता है और अलग-अलग जगह पर अलग-अलग लोकेशंस पर बहुत सारे इन्वेस्टर्स होते हैं और उनका सेम ऑब्जेक्टिव रहता है कि उनको investment करना है Mutual फंड्स के अंदर और उसको फंड को उस पर एप्रिसिएशन लेना, कैपिटल का एप्रिसिएशन लेना, प्रॉफिट्स लेने हैं। तो बहुत सारे लोगों का जो एक सेम ऑब्जेक्टिव के जो लोग होते हैं वो फंड को पूल करते हैं और पूल करने का काम कौन करता है, आपके लिए AMCs करते हैं on the behalf of professional experts के जरिए। जो प्रोफेशनल एक्सपर्ट्स होते हैं वो आपसे छोटी-छोटी अमाउंट लेते हैं और उस अमाउंट का एक बहुत बड़ा पूल बन जाता है, यानी कि एक बहुत बड़ा investment बन जाता है और फिर उसको वो investment के लिए एलोकेट कर देते हैं। जहां जहां उन्हें investment करना होता है उस investment को एलोकेट कर देते हैं। वो प्री डिसाइडेड रहता है आपके लिए कि आप किस तरीके के फंड के अंदर investment कराना चाहते हैं। जब आप investment के लिए जाते हैं तो आपको वो फंड के बारे में डिटेल में बताया भी जाता है कि आप इस तरीके के फंड में investment करेंगे तो आपके ये प्रोस एंड कॉन्स रहेंगे, ये वाले अगर फंड के अंदर आप investment करेंगे तो ये प्रोस एंड कॉन्स रहेंगे। तो बेसिकली Mutual Fund आप समझ चुके होंगे। Mutual Fund क्या है कि एक investment का पूल है जहां छोटी-छोटी investment बहुत सारे इन्वेस्टर्स की आती है और जब वो क्यूमुलेटिव हो जाती है उस क्यूमुलेटिव investment को अलग-अलग तरीके से diversification करके उसको investment किया जाता है। और ये जो Mutual Fund होता है कितनी तरीके से इन्वेस्ट हो सकता है, क्या-क्या इसकी स्कीम्स होती हैं, ये होता है इक्विटी ओरिएंटेड स्कीम्स होती हैं कुछ इसकी, यानी कि ग्रोथ प्लान होते हैं इसके। उसमें क्या किया जाता है कि सिर्फ इक्विटीज़ में investment की जाती है।
यानी कि अगर आपका इंटरेस्ट शेयर मार्केट में पैसा लगाने का है और आप प्रॉपर उस पर रिसर्च नहीं कर सकते, एनालिसिस नहीं कर सकते और उतना फोकस होकर उस पर टाइम नहीं दे सकते, या फिर आपका स्टडी उतना साउंड उसके अंदर नहीं है, तो आपको क्या करना चाहिए? आपको Mutual Fund हायर करना चाहिए, Mutual Fund में investment करना चाहिए। और आपने इक्विटी प्लान्स के अंदर आपने investment किया, और इक्विटी प्लान्स में क्या रहेगा? इक्विटी प्लान्स के अंदर जो प्लान रहेंगे वो कैसे प्लान रहेंगे? स्मॉल कैप में investment करना है तो स्मॉल कैप के प्लान आपको मिलेंगे, मिड कैप के प्लान मिलेंगे, लार्ज कैप के प्लान मिलेंगे। तो यहाँ आपको डिसाइड करना है कि आपको किस साइड में investment करना है Stock market के अंदर। इसको आप ऐसे भी कह सकते हैं मल्टी कैप आपका investment भी हो सकता है, मल्टी कैप प्लान भी होते हैं, यानी कि जैसे में आपका लार्ज कैप के भी कुछ स्टॉक्स हो गए, आपके स्मॉल कैप के भी कुछ स्टॉक्स हो गए और आपके मीडियम कैप के भी कुछ स्टॉक्स हो गए, तो वहां पे आपका investment होता है। ये investment सेक्टोरियल investment भी होता है। आपको लगता है कि आने वाले टाइम के अंदर ये पर्टिकुलर सेक्टर, फार्मास्यूटिकल सेक्टर अच्छा परफॉर्म करने वाला है, तो आप फार्मास्यूटिकल सेक्टर के प्लान्स परचेज करेंगे, आप उनमें investment करेंगे। तो इसमें कई तरीके से आप investment कर सकते हैं, बहुत सारे इसके प्लान होते हैं। वो प्लान आपको Mutual Fund का जो एक्सपर्ट होगा, जो प्रोफेशनली जो आपके फंड को मैनेज करेगा, यानी कि Fund manager, वो आपको समझाएंगे, उनके आरएम आपको समझाएंगे। और Mutual Fund एक्सपर्ट क्या करेंगे फिर आपके लिए उस जो भी प्लान आपने परचेज किया उसमें डाइवर्सिफाई करके जैसे भी उनको जहाँ जहाँ एलोकेट करना है एसेट को, उस हिसाब से investment करके फिर आपके लिए वो ग्रोथ देने का काम करेंगे। कुछ जो जो प्लान्स होते हैं वो होते हैं debt oriented प्लान होते हैं, यानी कि डेट से रिलेटेड प्लान होते हैं। डेट समझते हैं आप, मतलब उस तरीके के इंस्ट्रूमेंट में investment करना जहां से आपको रिटर्न के तौर पर इंटरेस्ट आता हो। अब डेट प्लान कैसे हो सकते हैं? एक होता है debt oriented प्लान, ठीक है। उसमें क्या है कि debt oriented प्लान के अंदर क्या होगा कि आपको डेट इंस्ट्रूमेंट्स के अंदर investment करना होगा। जैसे कि आप बॉन्ड्स के अंदर, लॉन्ग टर्म बॉन्ड्स के अंदर आप investment कर सकते हैं, डायनेमिक बॉन्ड्स के अंदर आप investment कर सकते हैं। डायनेमिक बॉन्ड्स मतलब जो कि इंटरेस्ट रेट पर डिपेंड करता है। मार्केट में जब इंटरेस्ट रेट बढ़ता है तो बॉन्ड्स का प्राइस डाउन जाता है, जब इंटरेस्ट रेट गिरता है तो बॉन्ड का प्राइस उठता है। तो यानी कि वो मार्केट की जो फ्लक्चुएशन से रिलेटेड जो आपका investment रहता है वो डायनेमिक बॉन्ड प्लान के अंदर आता है। कुछ ऐसे होते हैं जो फिक्स इनकम प्लान होते हैं। फिक्स इनकम प्लान में क्या रहता है कि आपने लॉन्ग टर्म बॉन्ड के अंदर investment कर दिया, जहां से आपको स्टैगनेंट और प्रॉपर एक इंटरेस्ट के रूप में आपको एक रेगुलर इनकम आपको आता रहेगा। कुछ होते हैं गिल्ट फंड्स। Gilt fund कौन से होते हैं? जिसमें गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में पैसा लगाया जाता है। जो सिक्योरिटीज सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट द्वारा इशू की जाती हैं, यानी कि जो बॉन्ड्स इशू किए जाते हैं उनके द्वारा, या कमर्शियल पेपर जो इशू किए जाते हैं उनके द्वारा, उनमें आपका पैसा लगता है। यहाँ पर आपकी सिक्योरिटी और थोड़ी सी हायर लेवल की होती है, क्योंकि यहाँ सीधा सीधा सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के बॉन्ड इशू होते हैं और उन पर आपको एक रेगुलर इनकम आपको मिलती है। कुछ होते हैं शॉर्ट टर्म। शॉर्ट टर्म यानी कि छोटे टाइम फ्रेम के लिए आपको investment करना, आपको इंटरेस्ट तो मिलेगा उस पर भी, लेकिन उनका टाइम छोटा है। एज पर योर गोल आपको डिसाइड करना है कि आपको किस प्लान के अंदर जाना है। और कुछ प्लान इसके होते हैं liquid plan.
यानी कि डेट के अंदर कौन सा होता है? लिक्विड प्लान, जिसमें मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट्स के अंदर पैसा लगाया जाता है। यानी कि अगर आपका गोल 90 दिन से कम का गोल है तो आप मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट्स के अंदर पैसा लगा सकते हैं। बेसिकली लिक्विड स्कीम्स के अंदर पैसा लगाते हैं इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स, बड़े जो इन्वेस्टर्स होते हैं और जो बड़ी कंपनीज होती हैं ज़्यादातर वो इसके अंदर पैसा लगाते हैं, इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर इसमें इन्वेस्टमेंट करते हैं। अगले प्लान कौन से हो गए? अगला प्लान हो गया आपको बैलेंस्ड प्लान। बैलेंस्ड प्लान में क्या होता है, आपका इक्विटी का भी इन्वेस्टमेंट रहता है उसके अंदर और आपका डेट का भी इन्वेस्टमेंट रहता है। यहां आपको डिसाइड करना होता है कि आप डेट का पार्ट बढ़ाना चाहते हैं उसके अंदर या फिर आप इक्विटी का पार्ट बढ़ाना चाहते हैं। अगर आप डेट का पार्ट बढ़ाना चाहते हैं तो वो debt oriented स्कीम होंगी आपके लिए, यानी कि आपको, आपको हंड्रेड रुपीज़ आपको इन्वेस्टमेंट करना है तो आपने eighty rupees seventy rupees investment किया डेट के अंदर और थर्टी और ट्वेंटी रुपीज़ इन्वेस्टमेंट किया इक्विटी के अंदर। तो यहाँ क्या रहता है, आपको इंटरेस्ट भी एक मिलता है, आपको एक मतलब फिक्स इनकम की भी गारंटी हो जाती है और आपको जो कैपिटल एप्रिसिएशन होना होता है शेयर मार्केट के अंदर उसका भी एक बेनिफिट आपको मिलता है। दूसरा हो गया इक्विटी ओरिएंटेड। इसमें क्या है कि ये भी बैलेंस्ड फंड है लेकिन इक्विटी ओरिएंटेड है, इसमें इक्विटी का पार्ट बड़ा होगा, डेट का पार्ट छोटा होगा। तो इस तरीके से बहुत सारे फंड्स आपके लिए अवेलेबल हैं मार्केट में, आप इन फंड्स के अंदर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। और अगला क्वेश्चन आता है आपके दिमाग में, Mutual Fund तो समझ में आ गया, ठीक है ये Mutual Fund होता है, ये सारी स्कीम्स होती हैं इसकी, लेकिन Mutual Fund में हम इन्वेस्टमेंट क्यों करें? तो इसका सीधा सीधा जवाब तो ये है कि ये प्रोफेशनली मैनेज्ड होता है, उतना अच्छे से आप अपने फंड को मैनेज नहीं कर सकते। आप जो भी पोर्टफोलियो अपना बनाएंगे, जो भी स्टॉक्स बॉन्ड्स जो भी चीज़ें आप अपने पोर्टफोलियो में रखेंगे, आप उतने अच्छे से उन्हें मैनेज नहीं कर सकते जितने अच्छे से वो प्रोफेशनली एक्सपर्ट उसको मैनेज कर देंगे। तो उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा डीप रिसर्च का रिक्वायरमेंट नहीं होता और आप उसमें अपनी एक अच्छी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, ठीक है। दूसरी चीज़ क्या है, ये बहुत लो कॉस्ट पर आपको मिल जाता है। लो कॉस्ट मतलब इसमें जो आपको कमीशन के तौर पर जो पेमेंट करनी होती है, ज़्यादा से ज़्यादा एक से डेढ़ परसेंट तक का commission of total invested amount होता है, लेकिन रिटर्न आपको अच्छे मिल जाते हैं, लो कॉस्ट पर आपका इन्वेस्टमेंट आ जाता है इसके अंदर। अगली चीज़ क्या रहती है, ये इजीली ट्रैकेबल होता है, आप इसको आराम से ट्रैक कर सकते हैं क्योंकि ये एनएवी के रूप में आपके सामने पब्लिश पेपर के अंदर भी पब्लिश होता रहता है और आप अपने अकाउंट में जाके भी एनएवी का प्राइस देख सकते हैं। एनएवी क्या हो गया, नेट, नेट असेट वैल्यू, यानी कि जो टोटल नंबर ऑफ यूनिट आपको अलॉटेड हैं और आपका नेट जो वैल्यू, नेट जो वर्थ है आपके उसका इन्वेस्टमेंट का, ये यूनिट से डिवाइड करके आपका एनएवी निकल जाता है और उस एनएवी के ऊपर आप लगातार उसको ट्रैक कर सकते हैं। यानी कि एनएवी का प्राइस अगर बढ़ रहा है तो आपका इन्वेस्टमेंट ग्रो कर रहा है, एनएवी का प्राइस अगर डाउन जा रहा है तो आपका इन्वेस्टमेंट ब्रेक हो रहा है नीचे की तरफ, तो आप आराम से इसको मैनेज कर सकते हैं। अगली चीज़ क्या आती है इसके अंदर कि इसमें आपको एक फ्लेक्सिबिलिटी भी मिलती है। आज आपको लगता है कि इक्विटी मार्केट अच्छा परफॉर्म नहीं करा, तो आपने क्या काम किया, Debt fund के अंदर investment किया, लेकिन कुछ समय बाद, कुछ साल बाद, कुछ महीनों बाद आपको लगता है कि अभी इक्विटी का टाइम है, इक्विटी मार्केट परफॉर्म करने वाला है, तो आप उसको स्विच भी कर सकते हैं। यानी कि पहले आपका था Debt fund के अंदर, अभी आपको हो गया Equity fund के अंदर, या फिर प्रोपोर्शनेट आप उसको चेंज कर दीजिए, इधर से आप उधर कर दीजिए, कुछ हिस्सा उसका इक्विटीज में भी डाल दीजिए, तो आपको डाइवर्सिफिकेशन मिलता है इसके अंदर, और ये प्रोफेशनली मैनेज्ड होता है। और अगली चीज क्या रहती है, diversification आपको बहुत बड़ा मिलता है इसके अंदर। आप अगर एक रिटेल इन्वेस्टर हैं, इंडिविजुअल इन्वेस्टर हैं, तो आप बहुत ही लिमिटेड सिक्योरिटीज के अंदर पैसा लगा सकते हैं। लेकिन एज एन Mutual Fund, अगर आपने Mutual Fund में पैसा लगाया है तो आपका वही थोड़ा सा पैसा मल्टीपल सिक्योरिटीज के अंदर लग जाता है, यानी कि फंड का diversification हो जाता है। और diversification होने का बेनिफिट रहता है कि रिस्क जो रहता है वो mitigate हो जाता है या फिर रिस्क बहुत ज़्यादा रिड्यूस हो जाता है। तो यहाँ आपके लिए विन विन सिचुएशन होता है। म्यूचुअल फंड्स में बहुत ज़्यादा आपको हर वक्त टीवी वॉच करने का या स्टॉक्स को वॉच करने का रिक्वायरमेंट नहीं होता, क्योंकि वो फंड अपने आप उसमें AMCs उसको मैनेज करते रहते हैं। यहाँ आपकी सबसे कम सिरदर्दी रहती है और आपको अपने मनपसंद के प्लान आपको मिल जाते हैं। आपको फ्लेक्सिबिलिटी रहती है प्लान से इस प्लान से उस प्लान के अंदर स्विच करने का, उस प्लान से इस प्लान के अंदर स्विच करने का, तो आपको एक फ्लेक्सिबिलिटी मिलती है, diversification मिलता है, एक्सपर्ट्स की, पूरा का पूरा एक्सपर्ट्स का आपको मार्गदर्शन उसमें मिलता है, पूरा का पूरा तरीके से मैनेज्ड वो आपको प्रोफेशनल्स करते हैं। आपका जो इंटरवेंशन होता है उसमें कम से कम आपका इंटरवेंशन होता है, कॉस्ट बिल्कुल मिनिमम होती है उसकी, और वो आराम से आप ट्रैक कर पाते हैं, और आपका फंड आपके तरीके से, आपके गोल के हिसाब से वो फंड आपको ग्रो करके उस टाइम के हिसाब से जो भी आपने ऑब्जेक्टिव अपने डिसाइड करें उस ऑब्जेक्टिव के हिसाब से आपने फंड जो लिया है वो फंड आपके लिए परफॉर्म कर रहा है on the behalf of AMCs। ठीक है, तो मैं समझता हूं कि Mutual Fund और Mutual Fund कैसे काम करता है, क्यों इसमें investment करना चाहिए, ये सारे के सारे कंसेप्ट आज इस वीडियो से आपको क्लियर हो गए होंगे। आगे मैं Mutual Fund के कुछ और कंसेप्ट लेकर आऊंगा, मेरी अगली वीडियोस को जरूर देखिएगा। उसमें मैं बताऊंगा कि Mutual Fund में कैसे investment करने के बाद में और क्या-क्या आपको अपॉर्चुनिटीज रहती हैं, कहां-कहां आप और investment कर सकते हैं, यानी कि इसकी डीप इंसाइट्स भी मैं अगले वीडियो में आपको बताऊंगा। आपने इस वीडियो को लास्ट तक देखा, थैंक यू वेरी मच। मेरी वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया है, सब्सक्राइब नहीं किया या फिर शेयर नहीं किया है, तो प्लीज़ ये भी कीजिए। Thank you very much.